दोस्तों जब हम परिंदों को देखते तो मन में एक खायल जरूर आता है क्यों कितने आजाद हैं काश हम भी उनकी तरह आस्मान को छूपाते हैं पर क्या आपने कभी सोचा आस्मान के बादशा परिंदे कभी कभी जमीन पर खूखार जानवरों का शिकार भी बन जाते हैं जी हाँ ऐसा ही कुछ जानवरों का शिकार बनते हैं जिनके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि वो मास भी खाते हैं आज का वीडियो कुछ ऐसी कहानी कहा रहा है जिसमें धर्थी पर रहने वाले जानवरों ने आकाश में उड़ने वाले पक्षियों को अपने शिकार बना लिया रैकून वर्सस एगल अब इस एगल को इले लीजिए ये तो हम सब जानते हैं कि एगल कितना खतरनाक शिकारी पक्षी है मगर क्या गभी आपने सोचा है कोई एगल का भी शिकार कर सकता है वो भी जमीन पर यहाँ इगल का गोंसला है जिसमें उसके चोटे चोटे बच्चे हैं तब ही वाँ पर एक रैकून आ जाता है और वो इगल के बच्चों में से एक बच्चे को जबड कर ले जाता है अब यह कहना बड़ा मुश्किल है कि यह रैकून अपनी भूग मिटाने के लिए बच्चे को ले गया या फिर उसने किसी बात का बदला लेने के लिए उसे मार डाला जो भी हो रैकून ने चोटे इगल को अपना खाना दो बनाई लिया मगरमच वर्सिस गिद दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं पानी का बात्षा मगरमच जो शिकार के लिए अपने गजब की स्पीड के लिए जाना जाता है वो पाने में से किनारे पर खेल रहे दुख गिदों को देख चुका है दोस्तों आप मार्श लीगल के बारे में तो जानते ही होंगे वो कितना खतरनाग और चालाग शिकारी है इसके पैनी नजर से कोई शिकार बच नहीं पाता मगर जमीन पर लापरवाई से गुमना इस मार्श लीगल को भारी पढ़ गया दरसल एक लपड घात लगा इसकी हरकत देख रहा था और मौका मिलते हैं उसने एक जटके से इसे अपने दांतों तले दबा कर इसकी जान निकाल दी पक्षि वर्सस बिल्ले पक्षियों का शिकार करने में बिल्लियां बड़े माहिर होती है जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं एक पक्षि जमीन पर फोदा करा है वहीं एक बिल्ली जो एक शातर शिकार या बड़ी शान्ती से उसो देख रही है मौका मिलते हैं बिल्ली ने एक जटके में इस पक्षि को मुह मद दबोच लिया चोटी चडिया वर्सेज बिल्ली बिल्ली ने सर्फ जमीन पर बड़े पक्षियों को शिकार करती है बल्कि वो उड़ती हो पक्षियों को पे नहीं छोड़ती जैसे कि आप देख सकते हैं एक छोटी सी चडिया बहुत देर से एक जाल पर बैठी है मगर वो ये नहीं जानती कि वो एक बिल्ली नजर में आ चुकी है जो उसे खाना बनाने का मन बना चुकी है जैसे वो जड़िया उड़ती है बिल्ली एक शांदार एथलीट की तरह जम्प लगा कर उसे कैच कर अपने पंजा में दवा कर भाग जाती है यहां कुछ फ्लेमिंगो पाने में एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहा है तब एक जैकल अचानक हमला कर देता है फ्लेमिंगो कुछ समझ पाते है उससे पहले उसकी गर्दन जैकल के दांतों के बीज में थी यह दबाव इतना जादा था कि तुरंधी फ्लेमिंगो की जान निकल जाती है और जैकले से इतमेनान से खाने के लिए दूसरे तरफ ले जाता है पैंगुन वर्सेज लपर्ड सील पैंगुन है खुबसूरत पक्षिया जो लपर्ड सील के फेवरिट खाने माता है इस वीडियो में एक पैंगुन पाने की सता पर है तभी एक लपर्ड सील उसके पैरों को अपने मुँ में दबा लेता है और उसे खीच कर पानी के अंदर ले जाता है पैंगुन बचने की पूरी कोशिश करता है और एक बार के लिए वो लपर्ड सील के पकड़ से छूट जाता है लेकिन उसकी एक कोशिश कुछ खास काम नहीं आती क्योंकि लपर्ड सील बहुत तेजी से आकर उसे अपने मुँ में दबोच कर रखा जाता है तो दोस्तो आज के लिए इतना ही मिलते अगले वीडियो में